प्रधान मंत्री कुछ बोलने के लिए त्यार नहीं है आप महिला सांसा दोकर आप कुछ बोल क्यों नहीं रही है तो यहां आपने देखा मिनाक्षी लेखी जो है केंद्रिय मंत्री है देश की आन देश की बान और देश का जंडा उचा करने वाले रेसलर्स पहलवान जिनोंने विदेशों में जाकर कुछ तिया लड़ी देश के जंडे को उचा किया और उनको मैडल मिले तो देश का जंडा उचा हुआ बाकि सारे देशों के जंडे नीचे रहे जिनके साथ लेकिन बीते दिनों से आप देख रहे हैं कि वो ही महिला रेसलर्स और पहलवान दिल्ली के जंतरमंतर पर बैठे थे पहले जब वो बैठे तो उनको उठा दिया गया आश्वासन देकर खेलमंतरी के जरीए लेकिन अब जब पिछले एक महीने से ज्यादा देश के पहलवान जंतरमंतर पर बैठे लहे उस बीच कितने उतार चलाओ आए वो सब ही आपने देखे लेकिन इस वक्त ताज़ा अपडेट जो आपको देने जा रहा हूँ वो यह है कि महिला रेसलर्स ने जब अपने मैडल गंगा में बहाने का फैसला कर दिया तो फिर नरेश टिकेट पह आपको बताने जरूरी है जिसके बाद आप समझ जाएंगे कि आखिर पुलिस की जाच किस तरफ जा रही है और आखिर इस पूरे मामले में क्या होने वाला है तो सबसे पहले यह सुन लीजिए कि जो महिला पहलवान दिली के जंतरमंतर पर बैठे हुए थे उनको उस दिन ह इस तरह से वेवार कर रही थी वो देखने वाली तस्वीरे थी जो देश को शर्म सार कर रही थी उसी के बाद से दिली पुलिस ने साफ जाहिर कर दिया अपने ट्वीट के जरिये भी और अपने बयान के जरिये भी कि अब इन पहलवानों को जंतरमंतर पर नहीं बैठने द और वो मैडल्स जो उनको मिले थे, जो उनका सम्मान था, जो देश का सम्मान था, वो बहाने का फैसला किया, जारोकतार रोते नजर आए, लेकिन सरकार के कानों पर जूरेंगती हुई किसी नहीं देखी, अब इस पूरे मामले में जो अपडेट है वो आप ले लीजिए, कही न कहीं वो धारा खत्म हो जाएगी, क्योंकि जिस महिला रेसलर्स की बात कही जा रही थी, कि वो नाबालिग है, उसको बालिग बताया जा रहा है, ये सुत्रों के अनुसार खबरे सामने आ रही है, और वहीं दूसरी तरफ, ब्रिजबूशन शरंग सिंग की गिरफतार की जो मांग है, वो तो पूरी होती नजर नहीं आ रही है, लेकिन दंगे जैसी धाराएं, पहलवान रेसलर्स, महिला रेसलर्स पर लगती हुई नजर आईं, जब उन्होंने प्रोटेस्ट किया, देश की संसत के बाहर जाने का फैसला किया, और शांती पूर तरीके से अप पूरे देश ने देखी, जिसमें एक पत्रकार है, महिला पत्रकार है, उन्होंने मिनाक्षी लेखी जो की भारती जनता पार्टी से सांसत भी है, बीजेपी की बड़ी नेता है, उनको भागते भागते पकड़ने की कोशिश की, लेकिन मिनाक्षी लेखी उनके हाथ नहीं लेकिन इस महिला पत्रकार ने अपनी हिम्मत से, अपनी जाबाजी से, पूरे रास्ते महिला पहलवानों के सवाल को लेकर मिनाक्षी लेखी का पीछा किया. बार-बार मिनाक्षी लेखी से पूछा, कि मैडम आप महिला पहलवानों पर क्यों नहीं बोल रही है, रैसलर्स पर क्यों नहीं बोल रही है, वो देश की आन है, देश की बान है, देश की शान है, परधान मंतरी मोदी क्यों नहीं बोल रहे हैं, आप ये सवाल समझ रहे हैं, कितनी हिम्मत का काम है ये सवाल एक बीजेपी की इतनी बड़ी नेता से पूछ लेना और सिधे प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी की खामोशी पर सवाल उठा देना हिम्मत की दाद देनी होगी आपको इस महिला पत्रकार की देखिए ये वीडियो माम रेसलर्स बेठे उनके लिए क्या कहना चाहिए ऑप अब आप मेडल वहाने जारें उनके बारे में क्या कहेंगी आप प्रधान मंत्री कुछ बोलने के लिए त्यार नहीं है तो यहाँ आपने देखा मिनाक्षी लेखी जो है के लिए मंत्री है महिला सांसद है लेकिन पहलवानों के मुद्दे पर कुछ नहीं बोलो और जिस तरह भागी है वो सब आपने देख लिया है यहाँ पर तमाम भाशन उन्होंने दिया था वहां से मंदिर से यहाँ तक भागते वे वो आई है और उनकी गाड़ी आप जाते वे देख सकते हैं यहाँ पर कोई भी महिला सांसद हो जवाब देने को तयार नहीं है उनसे पहलवानों का सवाल किया गया उन्होंने कुछ नहीं बोला उन्होंने कहा कानूनी प्रक्रिया चल रही है शुक्रिया आप हमारे साथ इस खबर पर जुड़े आईनन चैनल को जादा से जादा सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर हमारा पेज आईनन चैनल जिसको आप सब्सक्राइब कर सकते हैं फेस्बुक पर हमारा पेज आयनन चैनल जिसको आप लाइक कर सकते हैं और वीडियो को जाद से जादा शेयर कर सकते हैं धन्यवाद।